उर्फिर जावेद ने अब तक जो भी पैना है उस पर इतनी चलचाए हुई है जितनी शायब किसी बॉलिवोड एक्ट्रोस के लाखो रुपे के आउट्पिट पर भी ना हुई हो ऐसे में ये तो साफ है कि चाहे उर्फि कुछ अच्छा पैने या बुरा लेकिन मीडिया के सुर्खियों में तो बस वही चाहेंगी ये बात और है कि आउट्पिट के मामले में तो वो किसी को कम ही तारीफ करने का मौका देती हैं जालत तर एक्ट्रोस के लुक ऐसे होते हैं जिने देखकर कोई भी अपना सर पकड़ने पर मजबूर हो जाता है एक बार पर कुछ ऐसा ही देखने को मिला जब उर्फि ने अपने अजीबों गरेब लुक से लोगों को हैरत में डाल दिया इस बार उन्होंने अपने कपड़ों के साथ कुछ ऐसा एक्सपेरिमेंट किया है जिसके बाद सोशल मीडिया यूजर्स अपनी आँखे डेटॉल से धोने पर मजबूर हो गए ये ड्रेस इतनी अटपटी थी कि अंधे भी बोले अच्छा है कि मेरी आँखे नहीं है अब आप भी सोच रहे होंगे कि डस्ट बिन बैक के बाद उर्फी जाविद ने क्या ही पहना होगा तो आपको पता दें इस बार उर्फी ने बेशर्मी की सबी हदे ही पार कर दी है दरसल अब उर्फी जाविद कपड़ों को छोड़ कर मुंबई की सडकों पर कौन शेप रालेट पहने नजर आए उन्हें देखकर ऐसा लग रहा है जैसे उन्होंने आईस्क्रीम कौन से अपने बोडी पार्ट को कवर किया हो ऐसे में अब कह सकते हैं कि उर्फी जाविद कुल्फी जाविद बन गई है उनका ये नया लुक किसी को भी पसंद नहीं आया सोशल मीडिया यूजर्स ने उर्फी को इस आउटफिट में देखने के बाद अपना ही इंटरनेट कनेक्शन बन करने की बात क्या दी है अब एक्टरस को जम कर ट्रॉल किया जा रहा है कोई उनकी बेशर्मी की हद बता रहा है तो कोई उन्हें वाहियात औरत बोलता हुआ दिखाई दे रहा है वैसे ये पहली बाद नहीं है जब उर्फी जाविद अपनी अनोखी स्टाइल के चलते चर्चाओं में हो इससे पहले भी उनके कपड़ों को लेकर कई बार विवाद खड़ा हो चुका है यहां तक कि उनकी ड्रेसिंग सेंस के चलते कई बार उनके खिलाब केस भी दर्च करवाई जा चुके हैं लेकिन पुलर स्टेशन के चक्कल लगाने के बाद भी उनमें सुधार का कोई नामो निशान दिखाई नहीं दे रहा